नमस्कार, आज हम Sanskrit में दिनों के नाम याद करेंगे। दिनों को जहाँ इंग्लिश में डेज़ कहा जाता है, वहीं इन्हें संस्कृत में वासरः के नाम से जाना जाता है। पहला दिन सोमवार। सोमवार को इंग्लिश में मंडे के नाम से जाना जाता है। वहीं संस्कृत में इसे सोमवासरः या इंदुवासरः कहा जाता है। मंगलवार। मंगलवार को इंग्लिश में ट्यूसडे कहा जाता है। वहीं संस्कृत में इसे मंगलवासरः या भौमवासरः के नाम से जाना जाता है। बुधवार। बुधवार को इंग्लिश में वेडनेसडे के नाम से जाना जाता है। वहीं संस्कृत में इसे सौम्यवासरः कहा जाता है। वीरवार। वीरवार जिसे इंग्लिश में थर्सडे कहा जाता है, इसे संस्कृत में गुरुवासरः या बृहस्पतिवासरः के नाम से जाना जाता है। वीरवार के बाद है शुक्रवार, जिसे इंग्लिश में हम फ्राइडे के नाम से जानते हैं। शुक्रवार को संस्कृत भाषा में शुक्रवासरः या भृगुवासरः के नाम से जाना जाता है। इसके बाद है शनिवार। शनिवार जिसे इंग्लिश में सैटरडे कहा जाता है। शनिवार को संस्कृत भाषा में शनिवासरः या स्थिरवासरः के नाम से जाना जाता है। और अंत में है रविवार, जिसे अंग्रेजी भाषा में संडे कहा जाता है। संडे या रविवार को संस्कृत भाषा में हम रविवासरः या भानुवासरः के नाम से जानते हैं। तो ये थे संस्कृत भाषा में दिनों के नाम। आशा है आपको ये नाम अच्छे से समझ में आ गए होंगे। धन्यवाद।